Enchancia के राज्य में एक धूप भरी सुबह Sofia प्रथम अपने दिल में एक विशेष भावना के साथ जागी। ये वह दिन था जिसका वह हफ्तों से इंतजार कर रही थी, गांव में उसकी अपनी फूलों की दुकान का भव्य उद्घाटन। दुकान राजा रोलांड और रानी मिरेंडा की ओर से एक उपहार थी, जो जानते थे कि Sofia को फूलों से कितना प्यार है और उसे दूसरों को खुश करने में कितना मजा आता है। Sofia ने जल्दी से कपड़े पहने और नीचे की ओर भागी, जहां उसका परिवार पहले से ही नाश्ते के लिए इकट्ठा था। उसकी मां, रानी मिरेंडा, Sofia के उत्साह को देखकर मुस्कुराई। सुप्रभात Sofia, आज बड़ा दिन है। क्या तुम अपनी फूलों की दुकान के भव्य उद्घाटन के लिए तैयार हो? रानी मिरेंडा ने पूछा। मैं इंतजार नहीं कर सकती माँ, मैं हफ्तों से सब कुछ प्लान कर रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि यह एकदम सही हो, Sofia ने जवाब दिया। उसकी आंखें प्रत्याशा से चमक रही थी। हमेशा फैशनिस्टा रहने वाली एम्बर ने कहा, मुझे यकीन है कि यह अद्भुत होगा Sofia. सुंदरता के लिए आपकी नज़र बहुत बढ़िया है। बस ये सुनिश्चित करें कि फूल शाही उद्यानों में जितने सुंदर हों। जेम्स ने मेज की दूसरी ओर से मुस्कुराते हुए कहा, और जब आप ऐसा कर रहे हों तो मजे करना न भूलें। मुझे यकीन है कि आप जो भी लेकर आएंगे वह गांव वालों को पसंद आएगा। नाश्ते के बाद Sofia अपनी सबसे अच्छी दोस्तों राजकुमारी एम्बर, हिल्डेगार्ड, क्लियो और महल के कुछ कर्मचारियों के साथ गांव की ओर चल पड़ी, जो दुकान स्थापित करने में मदद कर रहे थे। छोटी सी इमारत गांव के चौराहे के कोने पर खड़ी थी, जहां से फव्वारा और चहल पहल भरे बाजार का सुंदर नजारा दिखाई देता था। दुकान का साइनबोर्ड, जिस पर लिखा था Sofia के जादुई फूल, हवा में धीरे धीरे झूल रहा था, सभी को अंदर आने के लिए आमंत्रित कर रहा था। जैसे ही वे पहुंचे, Sofia ने देखा कि दुकान पहले से ही हर रंग के खूबसूरत फूलों से भरी हुई थी। गुलाब, लिली, डेजी, ट्यूलिप और यहाँ तक कि कुछ दुर्लभ जादुई फूल भी थे जो जादू के स्पर्श से चमक रहे थे। दुकान से अद्भुत खुशबू आ रही थी और जीवंत रंगों ने इसे स्वर्ग के एक छोटे से टुकड़े की तरह बना दिया था। ओह Sofia, ये जगह बिल्कुल आकर्षक है, हिल्डेगार्ड ने फूलों की प्रशंसा करते हुए कहा। मैंने कभी इतना प्यारा संग्रह नहीं देखा। क्लियो ने सहमति में सिर हिलाया। यह एक परी कथा में कदम रखने जैसा है। ग्रामीण इस दुकान से मंत्रमुग्ध होने वाले हैं। Sofia अपने दोस्तों की तारीफों पर मुस्कुराई। धन्यवाद, मैंने इस पर बहुत सोचा है, लेकिन अभी भी कुछ कमी है। मैं चाहता हूं कि दुकान में एक विशेष सजावट हो जो इसे वास्तव में जादुई बना दे। एम्बर ने एक पल के लिए सोचा। सामने की खिड़की के लिए एक विशेष फूलों की व्यवस्था बनाने के बारे में क्या ख्याल है? कुछ ऐसा जो हर किसी का ध्यान आकर्षित करे और उन्हें अंदर खींचे। Sofia की आंखें इस विचार से चमक उठी। ये बिल्कुल सही है एम्बर, मैं एक जादुई फूलों की व्यवस्था बनाऊंगी जो दुकान का केंद्र बिंदु होगी। इसमें हर मौसम के फूल होंगे और इसे और भी खास बनाने के लिए चमक का स्पर्श होगा।
इसके साथ ही Sofia और उसके दोस्त काम पर लग गए। उन्होंने सबसे सुंदर फूल इकट्ठा किए जो उन्हें मिल सकते थे। प्यार के लिए लाल गुलाब, पवित्रता के लिए सफेद लिली, खुशी के लिए पीली डेजी, शांति के लिए ब्लूबेल और अनुग्रह के लिए बैंगनी ट्यूलिप। उन्होंने कुछ जादुई फूल भी चुने जो जादुई रोशनी से धीरे धीरे चमक रहे थे। फूलों को सजाते समय Sofia ने सोचा कि कैसे हर एक फूल उसके लिए किसी महत्वपूर्ण चीज का प्रतिनिधित्व करता है। लाल गुलाब उसे उसके परिवार के प्यार की याद दिलाते थे, सफेद लिली उसके दिल की पवित्रता का प्रतीक थी और पीली डेजी उसे दूसरों की मदद करते समय महसूस होने वाली सारी खुशी के बारे में सोचने पर मजबूर करती थी। उसने प्रत्येक फूल को एक बड़े क्रिस्टल फूलदान में सावधानी से रखा, ये सुनिश्चित करते हुए कि रंग एक साथ पूरी तरह से मिश्रित हों। जब व्यवस्था पूरी हो गई तो Sofia अपने काम की प्रशंसा करने के लिए पीछे हट गई। फूलों को एक सर्कल पैटर्न में व्यवस्थित किया गया था, जिसमें बीच में जादुई फूल थे जो पूरे प्रदर्शन पर एक कोमल प्रकाश डाल रहे थे। ये सुंदर और जादुई था, बिल्कुल वैसा ही जैसा Sofia ने कल्पना की थी। एम्बर ने खुशी में अपने हाथों से ताली बजाई। Sofia, ये बहुत ही शानदार है। ये व्यवस्था पूरे गांव में चर्चा का विषय बनने जा रही है, हिल्डेगार्ड ने कहा, और यह बहुत ही अनोखी है। कोई भी इसे करीब से देखने के लिए अंदर आने से खुद को रोक नहीं पाएगा। Sofia मुस्कुराए, अंदर एक गर्म चमक महसूस कर रही थी। मुझे उम्मीद है कि ये दूसरों को भी उतनी ही खुशी देगा जितनी मुझे देता है। जैसे जैसे सुबह बीतती गई, Sofia और उसके दोस्तों ने दुकान को अंतिम रूप दिया। उन्होंने अलमारियों को और अधिक फूलों की सजावट से सजाया, फूलों के गमलों के चारों ओर रिबन बांधे और प्रत्येक गुलदस्ते के पास प्रोत्साहन के संदेश के साथ छोटे छोटे संकेत रखे। Sofia ने कुछ जादुई स्पर्श भी जोड़े, जैसे कि एक जादू जिससे दुकान में कोई प्रवेश करता तो फूल धीरे धीरे गाने लगते। आखिरकार सब कुछ तैयार हो गया। दुकान एक सपने जैसी लग रही थी, हर तरह के फूल जगह को रंग और रोशनी से भर रहे थे। Sofia ने गहरी सांस ली, घबराहट और उत्साह दोनों महसूस कर रही थी। भव्य उद्घाटन बस कुछ ही मिनटों की दूरी पर था। गांव का चौक पहले से ही लोगों से भरा हुआ था और Sofia देख सकती थी कि उनमें से कुछ लोग दुकान से गुजरते समय उत्सुकता से दुकान की ओर देख रहे थे। तभी बच्चों का एक छोटा समूह खिड़की की ओर दौड़ा। उनकी आंखें आश्चर्य से चौड़ी हो गईं क्योंकि उन्होंने जादुई फूलों की व्यवस्था देखी। उन फूलों को देखो, वे चमक रहे हैं, बच्चों में से एक ने कहा। वाह, मैंने ऐसा कुछ कभी नहीं देखा, एक और ने कहा, बेहतर देखने के लिए अपना चेहरा कांच से सटाते हुए। बच्चों की प्रतिक्रियाओं को देखकर Sofia का दिल खुशी से भर गया। ये बिल्कुल वही था जिसकी उसने उम्मीद की थी। वह चाहती थी कि उसकी फूलों की दुकान आने वाले हर व्यक्ति के लिए खुशी और आश्चर्य लेकर आए। आखिरकार गांव के चौक में घड़ी ने बारह बजाए और आधिकारिक तौर पर दुकान खोलने का समय आ गया। Sofia ने एक गहरी सांस ली और बाहर कदम रखा, जहां एक छोटी भीड़ इकट्ठा हुई थी, जिसमें कई गांव के लोग, उसका परिवार और उसके दोस्त शामिल थे। सभी का स्वागत है, Sofia ने कहा, उसकी आवाज उत्साह से भरी हुई थी। Sofia के एन्चांटेड फ्लावर्स के भव्य उद्घाटन में आने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि ये दुकान आपको उतनी ही खुशी देगी जितनी इसने मुझे दी है।
कृपया अंदर आएं और हमारे पास आपके लिए मौजूद सभी खूबसूरत फूलों को देखें। इसके साथ ही Sofia ने प्रवेश द्वार पर रिबन काटा और दुकान के दरवाजे खुल गए। ग्रामीण उत्सुकता से अंदर घुस गए, फूलों को देखकर उनके चेहरे खिल उठे। ओह Sofia, यह अद्भुत है, एक ग्रामीण ने गुलाब के गुलदस्ते की प्रशंसा करते हुए कहा। मैंने अपने जीवन में कभी इतने सुंदर फूल नहीं देखे, एक अन्य ने लिली को धीरे से छूते हुए कहा। Sofia और उसके दोस्तों ने हर आगंतुक का मुस्कुराहट के साथ स्वागत किया, उन्हें फूल चुनने में मदद की और उन्हें जादुई फूलों के बारे में बताया। दुकान हंसी और खुशी से भर गई क्योंकि हर किसी को कुछ ऐसा मिला जो उन्हें पसंद था। जैसे जैसे दिन बीतता गया, दुकान पर अधिक से अधिक लोग आते गए, हर कोई मुस्कुराहट और फूलों का गुलदस्ता लेकर जाता रहा। Sofia का दिल भर आया जब उसने देखा कि उसकी फूलों की दुकान गांव में कितनी खुशी ला रही है। ये वो सब कुछ था जिसका उसने सपना देखा था और उससे भी ज्यादा। जब सूरज ढलने लगा, तब तक दुकान लगभग खाली हो चुकी थी और Sofia के दोस्त सफाई में मदद कर रहे थे। Sofia सामने की खिड़की के पास खड़ी थी, गांव के चौराहे को देख रही थी, जो अब शांत और शांतिपूर्ण था। तुमने ये कर दिखाया, Sofia, एम्बर ने उसके पास आकर कहा। तुम्हारी फूलों की दुकान बहुत सफल है। Sofia ने मुस्कुराते हुए संतुष्टि की गहरी भावना महसूस की। मैं आप सभी के बिना यह नहीं कर पाती। इस दिन को इतना खास बनाने में मेरी मदद करने के लिए धन्यवाद। हिल्डेगार्ड और क्लियो उनके साथ शामिल हो गए, प्रत्येक ने फूलों का एक छोटा गुलदस्ता पकड़ा हुआ था। ये हमारे लिए खुशी की बात है, Sofia. आपने यहाँ कुछ सचमुच जादुई बनाया है, हिल्डेगार्ड ने कहा। हाँ, और मुझे लगता है कि गांव में हर कोई आपकी फूलों की दुकान के बारे में लंबे समय तक बात करेगा, क्लियो ने कहा। Sofia ने दयालु शब्दों को सुनकर शर्मा गई। मैं बस कुछ ऐसा साझा करना चाहती थी जो मुझे सभी के साथ पसंद है, और मुझे लगता है कि यही बात इस दुकान को इतना खास बनाती है। जैसे ही सूरज की आखिरी किरणें खिड़की से छनकर दुकान पर सुनहरी चमक बिखेर रही थी, Sofia का परिवार उसे घर ले जाने के लिए आ गया। रानी मिरांडा, राजा रोलांड, एम्बर और जेम्स सभी गर्व और खुशी से भरे हुए थे क्योंकि उन्होंने देखा कि दुकान कितनी खूबसूरत बन गई है। आपने अविश्वसनीय काम किया है, Sofia, रानी मिरांडा ने अपनी बेटी को गले लगाते हुए कहा। ये फूलों की दुकान आपके दयालु हृदय का सच्चा प्रतिबिंब है। राजा रोलांड ने सहमति में सिर हिलाया। हमें आप पर बहुत गर्व है, Sofia. आपने कुछ ऐसा बनाया है जो पूरे राज्य में खुशी लाएगा। जेम्स मुस्कुराया, और तुमने ये सब अपने जादू के खास स्पर्श से किया। Sofia ने अपने परिवार को गले लगाते हुए अंदर से एक गर्मजोशी महसूस की। आप सभी का धन्यवाद। आज का दिन मेरी कल्पना से कहीं ज्यादा जादुई रहा। जैसे ही वे दुकान से निकले और महल की ओर वापस लौटे, Sofia ने आखिरी बार उस छोटी सी इमारत की ओर देखा। खिड़की में लगे फूल अभी भी धीरे धीरे चमक रहे थे, जो उसके सपने को सच करने के लिए उसके द्वारा लगाए गए प्यार और देखभाल का प्रतीक थे। उस रात जब Sofia बिस्तर पर लेट गई, तो उसने गांव वालों के चेहरों पर देखी गई सारी खुशी के बारे में सोचा। वह जानती थी कि उसकी फूलों की दुकान आने वाले लंबे समय तक Enchancia में खुशी और जादू लाती रहेगी।
संतोष से भरे दिल के साथ Sofia सो गई, सभी खूबसूरत फूलों और उस दिन उसके द्वारा साझा किए गए खास पलों के सपने देखने लगी। वह जानती थी कि आगे चाहे जो भी रोमांच हो, इस दिन की याद हमेशा उसके लिए सबसे प्रिय रहेगी। और इसलिए Enchancia के शांतिपूर्ण राज्य में Sofia प्रथम गहरी नींद में सो गई। उसका दिल दोस्ती, दयालुता और एक साधारण फूल की सुंदरता के जादू से भर गया। और यह कहानी है कि कैसे Sofia प्रथम ने अपनी जादुई फूलों की दुकान को सजाया, हर फूल के साथ पूरे राज्य में खुशी और जादू फैलाया।